चलिए आज आप लोगों से एक मज़दार काम करवाती हूं आखें बंद करके ये जो तेड़े मिड़े शब्द हैं इनको शकले देने की कोशिश करिए पहला शब्द है प्यार जी हां आँखों में दो गुलाबे दिल लिए ये जनाब हाजिर हो गए होंगे दूसरा शब्द है सम्मान यानी इजज़त सही पकड़े हैं दो नीले पिले हाथ एक दूसरे से चिपक कर आपको नमस्ते ठोकने वाले हैं लेकिन जो तीसरा शब्द है उसका उपर वाले दोनों शब्दों से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है जी हाँ बेवकूफी अब बोलिये दिमाग में क्या आता है जवाब नहीं मिल रहा कोई बात नहीं मैं आपकी मदद कर देती हूँ आज इस वीडियो में आपकी मुलाकात साक्षा बेवकूफ शब्का अविशकार करने वाली जीनियस से कराऊंगी जिनके दिमाग में कितना जहर है उसके उपर नासा और एलियन्स दोनों मिलके रिसर्च कर रहे हैं लेकिन जवाब खुद भबवान के पास भी नहीं है चलिए मैं और आप भी एक छोटी सी कोशिश करके देख लेते हैं क्या पता नागिन सीरिल को बन कर आने की चावी हाथ लग जाए सबसे पहले सबसे ज़रूरी बात फिल्म के दर्शन आपको नेट्फिक्स पे हो जाएंगे तो अगर आपको अपनी जान प्यारी है तो मेरी बातों को नजरन्दास बिल्कुल मत करियेगा मैंने आपको साफधान कर दिया है कहानी दो अतरंगी बहनों की है बड़ी वाली है डॉली जो चंचल चतुर पती देव और दो प्यारे छोटे बच्चों के साथ नॉडा नाम के मशूर शहर में अपनी शादी की गाड़ी को धक्का मारके धीरे धीरे आगे बढ़ा रही है चोटी वाली है काजल जो गाउं से चुटकारा पाके पहली बार शहर की सुबह को रात बनते हुए देखने का मौका पूरी तरह इस्तिमाल करना चाहती है और अपने दिमाग में बैठे हुए सफेद काले सपनों में रंग भरके उनको रंगीन बनाना चाहती है कहानी में त्विस्ट आता है जब काजल खुद को किट्टी में बदलने का फैसला करती है जी हाँ एक ऐसी चालाग दुकानदा जो फोन पर चलने वाली एक अजीबो गरीब दुकान में किस्मत के मारे प्यार के प्यासे लोगों को खुलम खुला नौटी रुमेंस खरीदने का मौका देती है लेकिन छोटे मिया तो छोटे मिया बड़े मिया सुभान अल्ला इधर डॉली मेंसाब अपनी जिन्दगी के ड्राइवर को बदल कर मामूली बेजान रिष्टे में पती पत्नी और वो का मज़ेदार तड़का लगा देती है थोड़ा बेवफा ही सही लेकिन प्यार दिल की खिड़की से अंदर घुज जाता है क्या लगता है किटी दीदी का ये अजीबोगरी फोन रुमेंस उनके सपनों को पंक लगा पाएगा या फिर नए शहर की आजादी मैडम के दिमाग पे एक ऐसा जखम छोड़ेगी जिसके निशान शायद उजाला और निर्मा दोनों मिलकर भी नहीं मिटा पाएंगे ये डॉली जी का नाजाय जिश्क कितने दिनों का महमान है या फिर नटखट पतिदेव को हमेशा हमेशा के लिए लात मार कर मैडम खुद आशिकी का वर्ल्ल रिकॉर्ड बनाने का सपना देख रही है और एंड में आखिर ऐसा क्या हुआ कि दो जिसमें एक जान कहलाने वाली ये दोनों प्यारी भोली मासूम बहने एक दूसरे की खुशियों से जल भुनकर दोस्से दुश्मन बन बैठी है सारे जब आप मिलेंगे नेट्फिक्स पर देखो फिल्म के सेंटर में जब आप दो बहतरीन अक्टर्स को कास्ट करते हो उसके अराउंड फैमिनिजम और विमन पावर का कॉंसेप्ट क्रियेट करते हो तो दिमाग में एक्साइटमेंट का लेवल सारी सीमाई लांग जाता है जैसे मानू आँखों को कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जो शायद असलियत में किसी की जिंदगी पलट सकता है लेकिन मिलता क्या है दो confused लडगियां जो खुद अपनी जिंदगी में प्रॉब्लम्स को क्रियेट करती हैं और फिर उनका जवाब तलाशनी की जगे किसी दूसरी बिमारी की दवा खरीद लेती है सोचो आप हॉस्पिटल गए दानत का इलाज कराने लेकिन घर वापस लोटे पैर कटपा के इस बात में कोई लॉजिक है क्या? कैसे हो सकता है? फिल्म की प्रॉड्यूसर कौन है? जानते नहीं है क्या? जी हाँ वही शैतान बच्चा जो साज बहु में जनम जनम की फूड डालने के जिम्मेदारी अपने कंधों पे उठाए हुए है इनकी बहु चर्चित फिल्म वीरेदी वेडिंग के बारे में आपने ना सुना हो ऐसा तो हो नहीं सकता बस जो तबाही इनके शुब विचारों ने उस फिल्म में मचाई थी वो समुंदर डॉली और किटी दोनों को अपने अंदर निगल चुका है और इस जहरीले तूफान का नाम है सेक्स एक बार फिर से वही हरकते जिसमें बड़ी से छोटी हर दिक्कत का समाधान ले देकर एक शप्ट के उपर अटक जाता है बड़े शहर में पैसे कमाने है तो फोन सेक्स का सहारा लीजिए पती के साथ रिष्टे में खटास है तो अजनभी के साथ सेक्स की मिठाई खा लीजिए यहां तक की दो बहनों के टूटे हुए रिष्टे को जोडने के लिए भी सेक्स वाले फेविकॉल का इस्तिमाल किया जाता है मतलब एकता मैडम यह कौन सी दुनिया है जिसको आप परदे पर बार बार उतारने की कोशिश कर रही हो ओल्ट बाला जी कम पढ़ गया था क्या शेर मानी जए उन लोगों को जो स्क्रीन पर लड़कियों के हाथों में दारू की बॉटल पकड़ा के मुँ में जलती हुई सिग्रेट सजाके और जुबान पर घिनोनी गालियां उच्छाल कर उसको फैमिनिजम का नाम देते हैं लेकिन सबसे ज़ादा जहरीला है इस फिल्म का क्लाइमेक्स जिसको देखने के बाद आप अपने दिमाग को खुशी-खुशी अगले जनक ले विदा कर सकते हो मतलब एक साथ इतनी सारी चीज़ों की खिषडी तयार की गई है जिसके सामने बिचारे इंसेप्शन के वर्नादो डीकैप्रियों भी शेम से पानी-पानी हो जाएंगे बात करूँ आक्टिंग की तो कौंकणा और भूमी दोनों अपने फिल्म में मास्टर हैं दोनों की परफॉर्मेंस एक दब मजबूत और रियलिस्टिक लगती है एक तरफ तूटे दिल को जोड़ना दूसरी तरफ नई जिन्दगी की शुरुआत दोनों सटीक तरीके से अपनी पहचान बदल देती हैं लेकिन शिकायत कहानी में इनके फर्जी बनावटी केरेक्टर से है जिसमें रत्ती भर भी असलियत नजर नहीं आती और सीधी साधी फिल्म में रायता फैलाने के अलावा इन दोनों को कोई दूसरा काम नहीं दिया गया है विक्रांट में ऐसी अमोल पराश्टर दोनों के कैमे रोल्स काफी इंटरस्टिंग और मज़िदार हैं लेकिन जिस फिल्म की कहानी ही उसकी सबसे बड़ी विलन हो उसमें बिचारे छोटे मोटे पटाके कुछ खास कमाल नहीं कर सकते तो यार कमशब्दों में बोलू तो डॉली किटी और वो चमकते सितारे एक कमजोर और धीली ढाली फिल्म है जिसके सेंटर पे सबजेक्ट तो काफी पारफुल और इंस्पिरेशनल है लेकिन बनाने वाले के इरादों में खोट की विज़े से फिल्म सेक्स और बिवकूफ काने के लिए एक स्टार लॉजिक के चहरे पर कालिक पोतने वाली कहानी के लिए और एक स्टार अच्छी खासी टैलेंटेड स्टार कास्ट को घटिया तरीके से इस्तमाल करने के लिए बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पर भी मिल जाओंगी वरना थोड़ा से इंतिजार करिये मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में टेक केर बाइबाइब